तो फाइनली clash of clans में आ रहा है एक new update जहां पे हम लोग काफी सारी चीजें मिलने वाली हैं, जिसके रिगार्डिंग clash of clans की ऑफिशियल टीम ने हमको काफी कुछ बता दिया है। तो चलिए भाई सारी चीजों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले गाइस, कल यहाँ पे 19 फरवरी को clash of clans की जो टीम है उन्होंने हमारे काफी सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए थे, तो वहीं से हम लोग काफी कुछ ऑलरेडी पता चल रहा है, तो उनको हम देखेंगे। साथ ही में सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, और ये चीज है अपने किंग का भाई यहाँ पे जाइंट गॉन्टलेट वाला बग। तो बग ये चल रहा है भाई कि जब भी हम लोग जाइंट गॉन्टलेट की एबिलिटी यूज करते हैं तो वहां पर अपना जो वार्डन का इटर्नल टोम है, ये वाली एबिलिटी उसके साथ प्लस होकर ऐड हो जाती है। मतलब यहाँ पे अपनी किंग की ना, चाहे उसके ऊपर 10 डिफेंस भी लगे हों उसको मारने के लिए, 15 सेकंड तक उसका 1% भी हेल्थ डाउन नहीं जाएगा। तो ये एक बग है। काफी लोगों को लगा भाई कि ये उसका फीचर है, मतलब, अ, जायंट गॉन्टलेट ऐसे ही काम करता है। बाकी भाई कमेंट सेक्शन में बताओ क्या आप इस बग को फीचर समझ के यूज कर रहे थे, आपको ऑलरेडी पता था कि ये कोई clash of clans में एक बग है अपने किंग का जो कि बाद में कभी ना कभी रिमूव होने वाला है। clash of clans की टीम से क्वेश्चन पूछा गया भाई कि यहाँ पे अपना इतना बड़ा अपडेट तुम ला रहे हो अपना लूनर वाला, उसमें किंग वाले बग को फिक्स क्यों नहीं किया। इसके नीचे clash of clans ऑफिशियल ने रिप्लाई किया, it will be fixed in the next content update. तो यहाँ पे जिन्होंने वर्ड यूज किया है ना content update, कंटेंट का मतलब यहाँ पे गेम में जो लेवल्स वगैरह हैं, जो यहाँ पे ट्रूप के लेवल हैं, डिफेंस के लेवल हैं, उनमें यहाँ पे अपग्रेड आना, क्वालिटी ऑफ लाइफ चेंजेस होना और साथ में यहाँ पे नए फीचर्स इंट्रोड्यूस होना, इसे बोलते हैं content update. तो ये तो अपना हर सीजन में आता रहता है भाई, इसको हम सीजन अपडेट बोलते हैं एक तरीके से और इवेंट अपडेट बोल सकते हैं। और इस clash of clans ने ये भी एक चीज शेयर की थी कि वो लोग यहाँ पे एक न्यू वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे एक न्यू डेव अपडेट वीडियो जो है वो यहाँ पे clash of clans ऑलरेडी यहाँ पे शूट कर रहा है। इसके रिगार्डिंग आपको मैंने अपडेट दे दिया था भाई। Clash on video are usually related to new updates and new feature coming into Clash of Clans. तो इसका मतलब है कि हमारे गेम का जो new update का है ना भाई, वो ऑलरेडी सब कुछ सीन सेट हो चुका है, लेकिन इसकी एग्जैक्ट रिलीज डेट क्या होगी उसके ऊपर हम लोग थोड़ी देर में आएंगे। तो ये बोल रहे हैं ना कि भाई कि हमारा जो अभी नेक्स्ट content update है उसकी काफी चीजें अभी पार्शियली फिनिश्ड है, मतलब अभी उस पर काम चल रहा है, तो जब वो पूरी हो जाएंगी तभी हम किंग वाले बग को फिक्स करके फिर अपडेट को साथ में लाएंगे। तो गाइस लास्ट वाली लाइन में यहाँ पे इन्होंने एक चीज मेंशन की है, it's getting bundled together along with few other bug fixes, quality of life improvement and other new content. This will be rolled out in few weeks. तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ आने वाली मैं आपको सारी बताता हूँ। सबसे पहले जो किंग वाला बग है ये फिक्स होगा, इसके साथ और भी कुछ बग्स जो चल रहे हैं, अब वो कौन से बग्स हैं वो मेंशन नहीं किया, पर वो भी फिक्स होंगे। हो सकता है काफ़ी सारे बग्स जो clash of clans team को ऑलरेडी पता हो। एंड इसके बाद अगर हम बात करें QOL improvements, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है भाई कि क्वालिटी ऑफ लाइफ अपडेट, जहां पे गेम में जो चीजें होती हैं उसके नए नए फीचर्स और जो आपके फीडबैक होते हैं उसके ऊपर बेस्ड अपडेट। तो भाई सबसे पहले यहाँ पे न्यू लेवल्स की अगर हम लोग बात कर लें, यहाँ पे अपने जो डिफेंसेस जिनके न्यू लेवल आना बाकी हैं, स्कैटर शॉट, अपना इन्फर्नो, अपना भाई ईगल आर्टिलरी, और यहाँ पे अपने बिल्डर हट्स हो गए, और क्लैन कैस्टल का न्यू लेवल जो कि स्नीक पिक में ऑलरेडी दिखा दिया गया था, फिर बाद में कैंसिल कर दिया, तो वो चीज आप लोग ध्यान रखना, वो भी आ सकता है इस वाले अपडेट में। और किस काफी सारे ट्रूप ऐसे हैं जिनका टाउन हॉल 16 वाला लेवल अभी तक नहीं आया है, तो उनके भी न्यू लेवल्स लाइक बॉलर हो गया अपना, तो ये सब चीजों का यहाँ पे न्यू लेवल्स यहाँ पे इस अपडेट में आ सकता है।
Even some more troops getting new level, like.
Like Bowler, Hog Rider. Many troops have not got a new level yet.
Resource collect करने वाले जो अपने माइंस एंड कलेक्टर्स हैं इनका न्यू लेवल, ये सारी चीजें यहाँ पे इन अपडेट में डेफिनेटली आने वाली हैं। सबसे पहली चीज गाइस, यहाँ पे एक चीज पूछी गई थी कि जो यहाँ पे कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स हैं ई स्पोर्ट्स वाले, तो वो लोग ओर्स की फार्मिंग कर ही नहीं पाते हैं, बड़ी मुश्किल होती है क्योंकि उन्हें फ्रेंडली वॉर बस खेलने पड़ते हैं और फ्रेंडली वॉर में तो ओर्स मिलते नहीं है, तो वो लोग को हीरो Equipment मैक्स करने में बहुत दिक्कत होती है। तो उस चीज़ को एड्रेस करने वाले हैं लोग नेक्स्ट अपडेट में, एकदम क्लियरली मेंशन है we plan to address this in the next update. So that means कुछ ना कुछ आने वाला है जिससे आप लोग विदाउट वॉर्स या फिर मतलब कुछ ना कुछ तरीके से और, और तरीके से ओर्स इकट्ठा कर पाओगे। अब गाइस नेक्स्ट चीज, कुछ महीनों पहले इन लोगों ने एक हमसे सर्वे लिया था क्लैन चैट के रिगार्डिंग क्या क्या इंप्रूवमेंट्स वहां पे होने चाहिए, लाइक अपना इमोजी वगैरह का सिस्टम क्लैन चैट में, मतलब क्लैश रॉयल वाले जो इमोजी होते हैं वो सब, एंड बहुत कुछ इन्होंने पूछा था। तो इसके रिगार्डिंग भी एक पॉजिटिव रिप्लाई आया, we are hoping to chat about chat when we start talking about the next update. ये बड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है सुनने में, पर इसका सिंपल मतलब है कि नेक्स्ट अपडेट में हम होप कर रहे हैं कि इसके रिगार्डिंग कुछ ना कुछ होगा। एंड ये जितने भी क्वेश्चन आपको मैं दिखा रहा हूँ कल वाले Q&A से हैं। अब एक और क्वेश्चन बंदे ने पूछा भाई कि क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूवमेंट के अंदर क्या हमें ऐसा कुछ मिल सकता है कि हम हीरोज को यूज कर सकें जब वो अपग्रेड हो रहे हो? यार ये चीज़ ना सालों से हम लोग पूछते आ रहे हैं clash of clans वालों से कि हमारा हीरो साइड में अपग्रेड होता रहे और उसको हम लोग वॉर में, लेजेंड लीग में यूज कर सकें। लेकिन इन लोगों ने यहाँ पे एक बड़ी अच्छी बात मेंशन की कि यहाँ पे जो बुक ऑफ हीरो हो जाती है अपनी और जेम्स जो आप लोग यूज करते हो अपने हीरोज के लेवल्स को अपग्रेड करने के लिए, उससे clash of clans का काफी यहाँ पे रेवेन्यू का सोर्स रहता है। तो जब आप लोग हीरोज को यूज कर सकते हो अपग्रेड पर रख के भी, तो फिर बंदे बुक ऑफ हीरो वगैरह तो यूज करेंगे नहीं। तो वो चीज यहाँ पे इन लोगों ने मेंशन किया जो कि काफी सेंस बनाता है। और किस अब बात कर लेते हैं प्रोग्रेस बार के बारे में। अभी जो new update आया था यहाँ पे टाउन हॉल 16 का, उसके बाद हमें हर चीज में कुछ इस तरीके का यहाँ यूआई दिखने लगा जहां पे वो प्रोग्रेस बार चला गया है। काफी लोग इससे परेशान है, काफी लोगों को प्रोग्रेस बार वापस चाहिए। तो क्या प्रोग्रेस बार वापस आएगा? इसका आंसर है यस। इन्होंने ऐसा रिप्लाई दिया, progress bars answer in progress, मतलब यस वो आने वाला है, कंफर्म है कि प्रोग्रेस बार वापस आएगा। लेकिन एक चीज़ आपको बता दूं, एकदम लास्ट टाइम जैसा प्रोग्रेस बार नहीं होगा। जो यहाँ पे साइड में एनिमेशन दिखाता है कि जो भी आप चीज़ अपग्रेड करने जा रहे हो वो कैसे काम करती है, वो तो अभी भी दिखाएगा। और बस यहाँ पे जो आप देख रहे हो ना, जहाँ हिट पॉइंट लिखा हुआ है ग्रीन में, उसके ऊपर से एक प्रोग्रेस बार लग जाएगा। तो गाइस इससे पहले हम बात करें इस अपडेट की डेट क्या है। यहाँ पे बेसिकली अपने को इस साल कोई नया सुपर ट्रूप भी नहीं मिला है, तो बेसिकली वो भी इस अपडेट में आ सकता है। हर साल कम से कम एक ना एक सुपर ट्रूप तो आएगा। डायरेक्ट सर ने खुद बात कंफर्म की थी। इतनी चीजें अभी तक ऑफिशियली रिवील हो चुकी हैं जो clash of clans ने इस पे आंसर वगैरह दिया है। बहुत सारी और भी चीजें होंगी डेफिनेटली जो कि हमें सरप्राइज की तरह रिवील देखने को मिलेगा उनका। तो वो क्वालिटी ऑफ लाइफ चेंज या नई नई चीज जो फीचर्स आने वाले हैं उनके लिए वेट करते हैं। जितनी इन्फॉर्मेशन थी अपने पास तो वो आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है। फाइनली हम बात करें अपडेट आने कब वाला है। देखो भाई अपडेट जो यहाँ पे अपना फरवरी की लास्ट वीक में आ तो आएगा, जिसके चांस थोड़े कम है। और अगर ये फरवरी की लास्ट वीक में नहीं आएगा फिर यहाँ पे आपको पता ही है गाइस अपना क्लैन वॉर लीग स्टार्ट हो जाएगा। तो मतलब क्लैन वॉर लीग के तुरंत बाद मार्च के इलेवन ट्वेल्व तक आ सकता है। हमें सारे अपडेट क्लैन वॉर लीग के तुरंत बाद ही मिलते हैं। लेकिन because इन लोगों ने डेव अपडेट वीडियो के रिगार्डिंग जो अपडेट दिया था, जहां पे मतलब काफी क्लियरली कंफर्म हो गया कि डेव अपडेट की वीडियो शूट हो रही है, हो चुकी है मतलब लगभग, तो मेरे हिसाब से इसका मतलब है कि अपडेट फरवरी की लास्ट वीक में आएगा। तो इसके चांस ज़्यादा है, अराउंड 90% चांस ये कि फरवरी की लास्ट वीक में आपको अपडेट मिलेगा। पर अगर फरवरी की लास्ट वीक में नहीं आता है, आप समझ जाना कि मार्च के क्लैन वॉर लीग के बाद ही अपडेट आएगा। बाकी गाइस अगर आप यहाँ पे नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करके चैनल पे लाइक जरूर से कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।